Welcome friends. कई बार पेशेंट ये सवाल करते हैं कि साहब जहाँ जाते हैं दिखाने के लिए तो हमें आगे झुकने को मना किया जाता है। हर जगह ये बताते हैं झुक के काम मत करो, झुक के वज़न मत उठाओ। लेकिन क्या करें, घर का काम तो झुक के ही करना पड़ता है, बच्चों को भी संभालना है तो भी झुक के करना पड़ता है। स्पेशली वुमेंस को ज़रूर ये कंप्लेन लेके आती हैं हमारे पास कि साहब झुकने के लिए मना किया जाता है हर जगह, लेकिन बिना झुके तो कोई काम ही नहीं हो सकता है। तो क्या अगर हमें स्लिप डिस्क या कमर दर्द हो गया तो क्या हमें कभी झुकना ही नहीं चाहिए या हम झुक के काम नहीं कर सकते? तो ऐसा नहीं है। इसका आंसर है कि नहीं, हम झुक के काम कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आपको कमर दर्द या स्लिप डिस्क है तो आप कैसे झुक सकते हैं, आप झुकने वाले काम कैसे कर सकते हैं। और अगर आपको कमर दर्द या स्लिप डिस्क नहीं है और आप ये चाहते हैं कि हम मुझे कमर दर्द या स्लिप डिस्क ना हो, तो भी आप कैसे झुक के काम करें कि आपको फ्यूचर में कभी कमर दर्द या स्लिप डिस्क ना हो। इसके अलावा इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि कुछ लोग जो झुक के ही काम करते हैं, जैसे प्लम्बर हैं, जैसे राजगीर हैं जो घर बनाते हैं, या इलेक्ट्रीशियन हैं, या खेतों में काम करते हैं, तो जो भी लोग झुक के काम करते हैं वो कैसे झुक के काम करें। तो मैं हूं डॉक्टर vivek swarnkar, आर्थोपेडिक एवं एंडोस्कोपिक स्पाइन सर्जन। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो वीडियो के सबसे पहले पार्ट में हम बात करेंगे कि जिन लोगों को स्लिप डिस्क की समस्या नहीं है या फिर जिन लोगों को सिर्फ खाली कमर दर्द की समस्या है थोड़ा बहुत और स्लिप डिस्क नहीं है, या जिनको कुछ भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है, वो लोग कैसे झुक के काम करें, वो लोग कैसे झुक के वज़न उठाएं और झुक के काम करने और वज़न उठाने के बाद वो क्या चीज़ करें कि उनको फ्यूचर में कभी स्लिप डिस्क ना हो। और यही चीज़ वो भी फॉलो करेंगे जो लोग स्लिप डिस्क से रिकवर कर चुके हैं, उनको अब स्लिप डिस्क नहीं है, या स्लिप डिस्क की सर्जरी करा के रिकवर कर चुके हैं और उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ये ज़रूर यहाँ पर ध्यान रखें कि जो लोग सर्जरी करा चुके हैं और उनमें अगर इम्प्लांट पड़ा हुआ है तो वो वज़न ना उठाएं, झुक सकते हैं इस तरह से, लेकिन वो वज़न ना उठाएं। तो आइए चलिए सबसे पहले यहाँ शुरू करते हैं कि जो लोग को प्रॉब्लम कम है, सिर्फ कमर दर्द की समस्या है या नॉर्मल है या फिर स्लिप डिस्क नहीं है, ऐसे लोग झुक के कैसे काम करें। तो देखिए, ऐसे लोगों को झुकने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि वो अगर हो सके तो अपने कमर को फोल्ड मत करें, अपने कूल्हे और घुटने के बल पे झुकें। कमर हमारी फोल्ड करने के लिए नहीं होती है, कमर हमारी हमारे शरीर का वेट ट्रांसफ़र करने के लिए होती है, हमारे शरीर को सीधा खड़ा रखने के लिए होती है, स्थायित्व प्रदान करने के लिए होती है। तो हमारा जो झुकने का मेन फंक्शन है वो कमर का नहीं है, वो हमारे कूल्हे और घुटने का है। तो इसलिए कोशिश करें कि आप इस तरीके से, जिस तरीके से दिखाया गया है, इस तरीके से कूल्हे और घुटने को मोड़ के झुकें और झुक के जो भी सामान उठाना है उठाएं और उसके बाद फिर खड़े हो जाएं। ये सबसे सेफेस्ट तरीका है झुक के कुछ भी उठाने का। अगर इस तरीके से आप करते हैं तो आपको आगे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है और आपको स्लिप डिस्क या आगे चल के स्लिप डिस्क होने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर है, ऑलमोस्ट नहीं है। ये आपकी झुकने से स्लिप डिस्क की समस्या नहीं होगी। लेकिन हाँ, अगर आप ये फॉलो नहीं कर पाते हैं और आप झुक के ही काम करते हैं, आपको रेगुलर झुक के काम करना पड़ता है, सपोज़ करिए आपको झाड़ू लगाना पड़ता है या झाड़ू लगाना ज़रूरी है, उसमें आपको झुकना पड़ता है, तो आप उसमें तो आपको कमर मोड़ के झुकना पड़ता है, वो आप तो ऐसे फोल्ड करके झुक के झाड़ू नहीं लगा सकते। तो उसके लिए एक ये तरीका है कि अगर आपको सिर्फ कमर दर्द रहता है और स्लिप डिस्क नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको कमर दर्द है, स्लिप डिस्क नहीं है, या फिर आपको नॉर्मल है, आपको कुछ भी नहीं है, तो आप उसमें झुक के काम कर सकते हैं। लेकिन झुक के काम करने के बाद उसको आपको ये एक्सरसाइज उसमें पाँच से छः बार दोहरा के करनी होगी। इसको ध्यान से देखिए, इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएंगे और दोनों हाथ अपने पीछे दोनों कूल्हों के ऊपर रख लेंगे और उसके बाद पीछे की ओर झुकेंगे और पीछे की ओर झुक के उसको 10 से 20 सेकंड तक होल्ड करके रखेंगे और उसके बाद में 10 से 20 सेकंड होल्ड करने के बाद फिर सीधा वापस पोजीशन में आएंगे, फिर दोबारा झुकेंगे, उसको 10-20 सेकंड होल्ड करेंगे, फिर सीधा वापस अपनी पोजीशन में आएंगे। ये ज़रूर आप कोशिश करें कि हर बार जब पीछे झुके तो कोशिश करें कि पहले से ज़्यादा पीछे की तरफ जाएं, अगर हो सके तो। अगर आप कंफर्टेबली नहीं कर पा रहे हैं तो जितना आप कंफर्टेबली पीछे जा सकते हैं उतना कंफर्टेबली जाइए, 10-20 सेकंड रोकिए, उसके बाद फिर सीधे हो जाइए। अगर आप देर तक काम करते हैं, सपोज़ आप आधा घंटे करते हैं, एक घंटे करते हैं, तो आपको करना ये चाहिए कि झुक के जब आप काम कर रहे हैं तो बीच-बीच में अपने काम को रोक के हर 10-15 मिनट में या 15 से 20 मिनट में बीच में काम को रोक के 5 से 6 बार ये बैकवर्ड एक्सटेंशन एक्सरसाइज खड़े होकर ज़रूर कर लें। यानी अपने काम को हर 15-20 मिनट में इंटरप्ट करके और 5 से 6 बार ये एक्सरसाइज कर लें। तो अगर आप ये एक्सरसाइज कर लेते हैं और उस झुक के भी काम करते हैं, सीधा कमर मोड़ के झुकते हैं और झुक के काम करते हैं, उसके बाद एक्सरसाइज कर लेते हैं, तो जो भी प्रॉब्लम आपकी कमर में आ रही है, जो प्रॉब्लम धीरे-धीरे बन रही है डिस्क को स्लिप डिस्क में बदलने के लिए, वो प्रॉब्लम नहीं बनेगी और वो लिगामेंट्स, वो डिस्क, वो सारी चीज़ें हील अप रहेंगी और आपको आगे स्लिप डिस्क होने की संभावना नहीं होगी। आइए अब बात करते हैं कि जिन लोगों को स्लिप डिस्क है वो कैसे झुक के काम कर सकते हैं। तो जी हाँ, जिनको स्लिप डिस्क की समस्या से जूझ रहे हैं वो भी झुक के काम कर सकते हैं। थोड़ी देर तक तो कर ही सकते हैं, घर के कामों में अक्सर झुक के काम करना पड़ता है तो वो कर सकते हैं। लेकिन स्लिप डिस्क के मरीजों के लिए सबसे ज़रूरी ये है कि वो कमर को बिना मोड़े हुए झुकें, क्योंकि उनको अगर पहले से स्लिप डिस्क है तो उनको कमर मोड़ के कतई नहीं झुकना चाहिए, उनको इसी तरीके से झुकना चाहिए। यानी कि कमर को सीधा रखते हुए कमर में पहले आगे की तरफ थोड़ी लॉर्डोसिस बनाएं, दिखाए गए उसकी तरह, यानी कमर को अपने पेट को थोड़ा आगे निकाल लें, कमर को पीछे से आगे की तरफ थोड़ा पुश करके रखें। उसके बाद घुटने और कूल्हे के बल पे झुकें, जो भी उठाना है उठाएं, उसके बाद फिर खड़े हों। तो इस तरीके से झुक के उनको कोई भी चीज़ उठानी है या फिर झुक के करना है, अगर इनको स्लिप डिस्क है। एक बात यहाँ पे ध्यान रखें, अगर आपको कॉम्प्लिकेटेड स्लिप डिस्क है, बहुत ज़्यादा सीवियर पेन होता है, तो कोशिश करें कि ना करें। लेकिन अगर आपको नॉर्मल स्लिप डिस्क है, नॉर्मल दर्द होता है, चलने पे होता है या सो के उठने पे होता है, मतलब आपकी स्लिप डिस्क बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, तो आप ये आराम से ये चीज़ फॉलो करके काम उसको कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे ये ज़रूर है कि स्लिप डिस्क वाले मरीजों को बहुत भारी वजन नहीं उठाना चाहिए, पर हाउस होल्ड एक्टिविटी वो कर सकते हैं, जैसे नॉर्मल चीज़ें उठानी उठा सकते हैं। दस पंद्रह किलो वेट ना उठाएं, पंद्रह किलो से ऊपर का वेट ना उठाएं, पर उससे कम वेट थोड़ा बहुत जो इधर उधर रखना है वो, वो झुक के इस तरीके से झुक के उठा सकते हैं। दोस्तों, एक मैंने बहुत ही अच्छी किताब लिखी है कि बैठकर काम करने वालों में कमर दर्द क्यों। आजकल ये देखा जा रहा है कि जो लोग बैठ के काम करते हैं, जैसे ऑफिसेज़ में है, शॉप पे है, इंजीनियर्स हैं, या जो भी लोग ज़्यादा देर तक बैठ के काम करते हैं, तो उनको अक्सर कमर दर्द और आगे चल के स्लिप डिस्क हो जाता है। तो ये समस्या आजकल हमारे जीवन में बहुत हो रही है। तो इस पर मैंने एक बुक लिखी है जिसमें आपको पूरा पढ़ना होगा, सिर्फ साठ सत्तर पन्नों की किताब है, और अगर आप उसको पढ़ेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि आखिर बैठने वाले लोगों में कमर दर्द क्यों डेवलप हो जाता है। तो हम उसमें क्या-क्या करें कि जिसकी वजह से हमें आगे चल के कमर दर्द या स्लिप डिस्क की समस्या ना हो। बहुत ही यूज़फुल बुक है, सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में अमेज़ॉन के स्टोर पे उपलब्ध है, या अगर आप अमेज़ॉन के मेंबर हैं तो फिर आप फ्री भी उसको पढ़ सकते हैं। हो सकता है कि ये दो सौ रुपये की बुक आपको डॉक्टर विजिट के करीब पचास हज़ार एक लाख रुपए आपके बचा दे या आपकी फ्यूचर सर्जरी को बचा दे। तो इसलिए जो लोग भी नॉलेज लेना चाहते हैं तो वो दिए गए लिंक में, जो लिंक हमने नीचे दिया हुआ है इसमें, उस पर नीचे लिंक में क्लिक करें और क्लिक करके अमेज़ॉन पे जाके उसको ले सकते हैं। और मुझे आशा है कि ये किताब आपको ज़रूर फ़ायदा करेगी। अगर इस किताब को आप ध्यान से पढ़ेंगे, मुश्किल से अगर आप पंद्रह मिनट पढ़ते हैं तो आपको दो सिटिंग में आप आराम से इसको पढ़ लेंगे और इसमें दी हुई प्रक्रिया को फॉलो करेंगे तो शायद आप ज़िंदगी भर कमर दर्द और स्लिप डिस्क से बचे रहेंगे। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है, इसको ध्यान से देखिए। जो लोग खास करके वज़न उठाने का काम करते हैं तो मेरा ये कहना है कि अगर बहुत भारी वज़न उठाते हैं, यानी पचास किलो एक कुंटल, तो कोशिश करें कि उसको ना उठाएं। पर अगर बीस पच्चीस किलो तीस किलो तक उठाते हैं तो वो इस तरीके से वज़न को उठा सकते हैं। इसमें एक एक स्टेप ध्यान से देखिए और उसको उस तरीके से फॉलो करिए और उस तरीके से आप वज़न को उठा सकते हैं। इस तरीके से और लोग भी वज़न को उठा सकते हैं जिससे कि उनको आगे चल के प्रॉब्लम ना हो। कोशिश करेंगे कि हो सके जो वज़न आपको उठाना है उसके बिल्कुल पास से पास, जितना ज़्यादा पास हो सके उतना पास खड़े होंगे। खड़े होने के बाद पीठ को सीधा रख के झुकेंगे, झुक के वेट उठाएंगे और वेट उठाते समय जो आपकी लॉर्डोसिस है नॉर्मल, उसको आगे की ओर बनाए रखने की कोशिश करेंगे और बनाए रखने की कोशिश करते हुए वज़न को उठाएंगे। घूमने के लिए दोनों पैरों को साथ साथ घुमाकर, यानी पीठ को नहीं मोड़ना है, दोनों पैरों को साथ साथ घुमा के और पूरे शरीर को साथ साथ घुमा के मुड़ना है। और मुड़ने के बाद उसी तरीके से आगे झुकते हुए, यानी लॉर्डोसिस को अपनी कमर में आगे का कर्वेचर, वो लॉर्डोसिस को बनाए रखते हुए उस वज़न को नीचे रख देना है। तो वज़न उठाने में ये पार्ट करना बहुत ज़रूरी है। हाँ, इसके अलावा जिन इस इसमें जिन लोगों को कमर दर्द की समस्या है या फिर नॉर्मल है, वो वज़न उठाने के बाद भी बीच बीच में स्पाइन एक्सटेंशन एक्सरसाइज कर लें। अगर एक ही बार वज़न उठाते हैं तो वज़न उठाने के बाद एक बार पाँच से छः बार स्पाइन एक्सटेंशन एक्सरसाइज कर लें। और अगर वो कई बार वज़न उठाने का काम करते हैं, जैसे उनको दस बीस बार पचास बार वज़न उठाना है, दिन में दो तीन घंटे काम करना है, तो फिर वो वज़न उठाने की प्रक्रिया को बीच बीच में रोक के और ये स्पाइन एक्सटेंशन एक्सरसाइज कर लें। हाँ, एक बात का और ध्यान रखना है कि सुबह के जो चार पाँच घंटे होते हैं वो सबसे ज़्यादा स्लिप डिस्क होने के चांसेस उसी में होते हैं, क्योंकि सुबह के टाइम आपको डिस्क बल्ज होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है। इसलिए कोशिश ये करें कि सुबह के चार घंटे कम से कम वज़न ना उठाएं। वेट वगैरह उठाने का काम है या झुकने का काम है, वो यूजुअली सुबह के चार घंटे के बाद करें। जैसे कभी कभी ठंड का मौसम होता है तो उस समय भी स्लिप डिस्क होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए ये स्पेशली ध्यान रखें कि सुबह के चार घंटे में आप अगर आ, कमर नहीं मोड़ेंगे या कमर मोड़ के नहीं झुकेंगे तो भी स्लिप डिस्क की समस्या आपको कम रहेगी। दोस्तों, आपका कन्फ्यूज़न काफ़ी हद तक दूर हो गया होगा कि आखिर आपको अगर स्लिप डिस्क है या आपको स्लिप डिस्क नहीं है तो आप कैसे झुक के काम कर सकते हैं और ज़िंदगी को एंजॉय कर सकते हैं और स्लिप डिस्क और कमर दर्द से दूर रह सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिए और अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछिए, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा उसके आंसर देने की। Thank you.